Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी Intraday analysis शेयर करूंगा जिसमें कम से कम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो 1:2 या फिर इससे ज़्यादा का होगा। तो चलिए ट्रेडर्स, आज की इस बेहतरीन वीडियो को शुरू करते हैं। हमेशा की तरह हम लोग उन स्टॉक्स को सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं जिसे मैंने आप लोगों के साथ आज के Intraday सेशन के लिए शेयर किया था। तो आज के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक था हैवेल्स, जिसके अंदर आज हम लोग को हल्का सा गैप अप ओपनिंग देखने के लिए मिला था। इनफैक्ट आप में से बहुत सारे लोगों ने मैसेज भी किया था कि हैवेल्स के अंदर हम लोग को क्या करना चाहिए गैप अप ओपनिंग पर। और ट्रेडर्स मैंने आप लोग को बहुत बार बताया है कि जब भी कोई गैप अप ओपनिंग देता है तो उसके बाद मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होता है गैप फिल करने का। तो उस केस में आप लोगों को कभी भी पैनिक नहीं करना चाहिए, वेट किया कीजिए पेशेंसली ब्रेकआउट होने का, 15 मिनट कैंडल क्लोजिंग का या फिर 5 मिनट कैंडल क्लोजिंग का मिनिमम। और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि 15 मिनट का क्लोजिंग इसके अंदर देखने के लिए मिला, फिर ये जाकर के अपने इसी लेवल को रीटेस्टिंग किया और फिर इसके अंदर हमारा जो टारगेट था वो सक्सेसफुली अचीव होता हुआ नजर आया है। तो I hope Havells के अंदर आप सभी लोगों ने एक बेहतरीन प्रॉफिट जरूर जनरेट किया होगा। आज के लिए मेरा दूसरा Intraday स्टॉक था टाटा कम्युनिकेशंस। इसके अंदर भी ट्रेडर्स आज हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला था सेकेंड हाफ में, और हम लोग देख सकते हैं कि ब्रेकडाउन आने के बाद इसके अंदर भी बहुत ही खूबसूरती से यहाँ पर रीटेस्टिंग देखने के लिए मिला और फिर इजीली इसके अंदर भी हमारा जो टारगेट है वो सक्सेसफुली अचीव होता हुआ नजर आया है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स हिंदुस्तान यूनिलीवर का भी चार्ट एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। इसके अंदर आज हम लोग को कोई भी एंट्री लेने का मौका नहीं मिल पाया क्योंकि आज यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि कोई भी ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए नहीं मिला है। आज के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक था अमराजा बैटरीज। इसके अंदर भी आज हम लोगों को कोई भी एंट्री प्लान करने का मौका नहीं मिल पाया क्योंकि हम लोग देख सकते हैं कि आज ये फिर से अपने इसी ट्रेंड लाइन पर बार बार सपोर्ट लेता हुआ नजर आया है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आज के लिए मैंने एशियन पेंट का भी चार्ट एनालिसिस आप लोगों के साथ शेयर किया था। इसके अंदर भी हम लोग को बहुत ही शानदार वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था, लेकिन उसके बाद ये जाकर के हाई बना पाया था डबल थ्री फाइव नाइन के ही अराउंड में, और उसके बाद यहाँ पर कंसोलिडेशन होना स्टार्ट हुआ और कहीं ना कहीं सुबह कहीं ब्रेकआउट में हम लोग देख सकते हैं कि लगभग साढ़े बारह बजे के आसपास में ये जाकर के हमारे स्टॉप लॉस को हिट कर गया। लेकिन ट्रेडर्स कल के ही वीडियो मैंने आप लोग को बताया था कि अगर एशियन पेंट के अंदर आप लोग ट्रेड को इनिशिएट करते हैं तो हम लोग अपनी थर्टी परसेंट क्वांटिटी को डबल थ्री फाइव एट के ही अराउंड में बुक कर लेंगे, जिसको ये सक्सेसफुली अचीव कर चुका है। इसके साथ साथ आज लाइव मार्केट में मैंने अपने TELEGRAM CHANNEL पर भी आप लोगों को एशियन पेंट से रिलेटेड बहुत ही बड़ा अपडेट प्रोवाइड किया था ग्यारह बजे के आसपास में, जिसके अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि एशियन पेंट के अंदर हमारा जो स्टॉप लॉस है वो सिर्फ बीस पैसा से बचा है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं लगभग दस बजे के आसपास में ये हमारे स्टॉप लॉस के नजदीक में गया था और फिर यहाँ से हम लोग को एक अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिला था। और यहाँ पर ट्रेडर्स मैंने आप लोग को ये भी बताया था कि थर्टी परसेंट क्वांटिटी आप लोग डबल थ्री फाइव टू पर बुक कर सकते हैं और रिमेनिंग सेवेंटी परसेंट क्वांटिटी के लिए अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके डबल थ्री फोर फाइव पर ला करके रख सकते हैं। तो आई होप एशियन पेंट के अंदर आप में से मैक्सिमम लोगों का बहुत बड़ा लॉस नहीं हुआ होगा। अगर आप लोगों ने कोई भी ट्रेड आज इनिशिएट किया था इसके अंदर तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और ट्रेडर्स इन सारे स्टॉक्स के साथ साथ कुछ Intraday चार्ट एनालिसिस भी मैंने आप लोगों के साथ लाइव मार्केट में अपने TELEGRAM CHANNEL पर शेयर किया था, जिसमें से सबसे पहला था पिरामल इंटरप्राइजेस। मैंने आप लोगों को इसके अंदर बताया था कि हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिल चुका है और उसके बाद हम लोग को इसके अंदर बहुत ही शानदार कंसोलिडेशन होते हुए नजर आया है और फिर देख सकते हैं कि एक बहुत ही शानदार मोमेंटम इसके अंदर जनरेट होता हुआ दिखा है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स दस बज के पैंतीस मिनट पर मैंने लाइव मार्केट में आप लोग को ये भी बताया था कि एक्सिस बैंक के अंदर मैं अपने ट्रेड को इनिशिएट कर रहा हूँ 952.2 पर। और ट्रेडर्स यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि एक्सिस बैंक के अंदर भी एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट हम लोग को उस टाइम देखने के लिए मिला था और फिर इसके अंदर भी हमारा जो टारगेट था वो सक्सेसफुली अचीव हुआ है। और इन सब स्टॉक के साथ साथ ट्रेडर्स आप में से बहुत सारे लोगों का मैसेज आया मुझे कि आप में से बहुत सारे लोगों ने एक्सिस बैंक को मिस कर दिया है, तो इसीलिए मैंने फिर चोलाफिन का भी चार्ट एनालिसिस आप लोगों के साथ शेयर किया था लगभग ग्यारह बज के छब्बीस मिनट पर। उस समय इसके अंदर आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा था। और फिर चोलाफिन के अंदर भी हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला और हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर एक अच्छा खासा Intraday फॉल हम लोग को कैच करने का मौका मिला है। तो आज के लिए ट्रेडर्स अगर हम लोग ओवरऑल बात करें तो छह Intraday stocks में हम लोग एंट्री प्लान कर सकते थे, जिसमें से पांच Intraday स्टॉक में हमारा टारगेट अचीव हुआ है बहुत ही सक्सेसफुली और सिर्फ एक Intraday स्टॉक में यानी कि एशियन पेंट के अंदर हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है। और इसके अंदर भी ट्रेडर्स मैंने आप लोगों का जो स्टॉप लॉस है वो ट्रेल करवा दिया था। तो आई होप आज आप सभी लोगों का जो दिन है वो बहुत ही बेहतरीन गया होगा। तो इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आती है, उसके साथ इसकी एक्यूरेसी भी पसंद आती है, तो इस वीडियो को ट्रेडर्स जरूर लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो। और ट्रेडर्स कल के ही वीडियो मैंने आप लोगों को बताया था कि आज लाइव मार्केट में मैं एक्टिव रहूंगा और यहाँ पर प्रॉपर अपडेट्स भी आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। तो आप लोग देख सकते हैं कि मैंने अपनी तरफ से आप लोगों को पूरा अपडेट्स प्रोवाइड किया है। तीन तीन Intraday स्टॉक का एनालिसिस शेयर किया था, तीनों के तीनों में हम लोग को एक अच्छा खासा मोमेंटम भी देखने के लिए मिला है। तो इतने अच्छे तरीके से ट्रेडर्स एनालिसिस कोई भी शेयर नहीं करता है अपने प्रीमियम ग्रुप में भी, जो आप लोगों को यहाँ पर फ्री में देखने के लिए मिल रहा है, वो भी इतने डिटेल में प्रॉपर रीजंस के साथ में, और इतनी अच्छी एक्यूरेसी आप लोगों को लाइव मार्केट में भी देखने के लिए मिल रही है। तो इसीलिए मैं चाहूँगा कि जितने भी पेड मेंबरशिप वाले ग्रुप है आप लोग उनके स्कैम में नहीं फंसिए। यहाँ पर ट्रेडर्स मैं पूरा कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट इतनी अच्छी एनालिसिस प्रोवाइड कर पाऊँ। तो ट्रेडर्स मैंने अपनी तरफ से आप लोगों का जितना भी हेल्प हो सकता था आज किया है। लाइव मार्केट में भी आप लोगों के पर्सनल मैसेजेस का भी रिप्लाई दिया है। तो इसीलिए अब आप लोगों की बारी है कि इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और साथ ही में इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि ये जो वीडियो है वो और भी ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और कल जिन स्टॉक्स के अंदर पोटेंशियली हम लोग को कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है।
तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक रहेगा H D F C A M C, क्योंकि इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही में अगर आप लोग इसके वॉल्यूम ग्राफ को भी देखिएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हायर वॉल्यूम्स में इसके अंदर बाइंग होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस नेकलाइन को ब्रेक करता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम हम लोग को इसके अंदर देखने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए traders H D F C A M C को कल के लिए आप लोग जरूर अपने रडार पर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है। कल के लिए ट्रेडर्स मेरा दूसरा Intraday स्टॉक रहेगा बजाज फिनसर्व। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न हम लोग को क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही में आज इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही हायर वॉल्यूम पर बाइंग भी होते हुए नजर आ रहा है, यानी कि स्टॉक के अंदर ऑलरेडी एक अच्छे खासे फॉल होने के बाद यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा रिवर्सल पैटर्न देखने के लिए मिल रहा है, वो भी हायर वॉल्यूम्स के साथ में। तो अगर यहाँ पर भी कल हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग बजाज फिनसर्व के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। इसका भी लेवल्स ट्रेडर्स मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को ट्रायंगुलर पैटर्न क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही में ये जो स्टॉक है वो भी एक अपवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है 585 के लेवल्स का, और अगर ये उस ब्रेकआउट को सस्टेन कर जाता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग इसे भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा मैकडोवेल्स। मैकडोवेल्स के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न तो बनते हुए डेफिनेटली नजर आ रहा है, लेकिन इसके साथ साथ हम लोग ये भी देख सकते हैं कि ये जो जोन था इसके लिए पहले बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। फिर आज हम लोग को एक बहुत ही हायर वॉल्यूम्स के साथ में ये अपने इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देते हुए नजर आया है। उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि बाइंग जो हुआ है वो हायर वॉल्यूम पर हुआ है, साथ ही में ये जो रीटेस्टिंग हुआ है वो लोअर वॉल्यूम्स पर देखने के लिए मिला है। और लास्ट के Intraday सेशन में भी इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि हायर वॉल्यूम्स पर बाइंग होते हुए नजर आया है। तो इसीलिए अगर ये अपने इस आज के हाई को ब्रेक करता है कल के Intraday सेशन में और एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट देता है तो डेफिनेटली एक और अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग को इसके अंदर देखने के लिए मिल सकता है। अगर बात करें इसके टारगेट लेवल्स का तो ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि अगर ये अपने इस जोन को ब्रेकआउट दे देता है तो उसके बाद जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस इसके सामने आएगा वो डेफिनेटली 1029 के ही अराउंड में आने वाला है। तो इसीलिए इसके अंदर हम लोग 1029 के टारगेट को लेकर के चलने वाले हैं। तो इसे भी ट्रेडर्स आप लोग कल के लिए अपने रडार पर रख लीजिएगा। इसके साथ साथ ट्रेडर्स कल के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा अपोलो हॉस्पिटल्स। फार्मा सेक्टर में ट्रेडर्स आजकल हम लोग को एक अच्छा खासा बाइंग होते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में अपोलो हॉस्पिटल के अंदर हम लोग देख सकते हैं कि ये खुद को बहुत ही अच्छी तरह से इस रेक्टेंगुलर पैटर्न में कंसोलिडेट कर चुका है।
साथ ही में यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत सा राउंडिंग बॉटम पैटर्न हम लोग को क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है और आज इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि हायर वॉल्यूम्स पर बाइंग होते हुए भी दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम हम लोग को इसके अंदर भी देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि इसका जो अगला रेजिस्टेंस है वो बहुत ही ज्यादा दूर है। तो इसीलिए ट्रेडर्स अपोलो हॉस्पिटल के अंदर मैंने टारगेट भी बहुत ही बड़ा रखा है, लगभग 35 पॉइंट्स का टारगेट आप लोगों को इसके अंदर देखने के लिए मिल रहा है। तो ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि अभी तक जितने भी Intraday स्टॉक को मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है उन सभी के अंदर हम लोगों ने बाइंग साइड में ही अपने ट्रेड को प्लान किया है, क्योंकि सेलिंग साइड में ट्रेडर्स जब मैं Intraday stocks को खोज रहा था तो मुझे उतना ज्यादा कन्विक्शन वाले स्टॉक्स नहीं देखने के लिए मिले। तो इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर कल निफ्टी फिफ्टी के अंदर हम लोग को गैप अप ओपनिंग देखने के लिए मिल जाता है और उसके बाद इसके अंदर हल्का सा सेलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए दिखता है तो उस केस में आप लोग थोड़ा देर वेट कर लीजिएगा और प्रॉपर ब्रेकआउट आने के बाद ही इन सारे स्टॉक के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। लेकिन ट्रेडर्स अगर कल मार्केट के अंदर वीकनेस रहता है और हम लोग को सेलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए दिखता है तो उस केस में आप लोग अमराजा बैटरीज को अपने रडार पर रख सकते हैं। इसको ट्रेडर्स आज के लिए भी हम लोगों ने अपने रडार पर रखा था, लेकिन हम लोग देख सकते हैं कि आज इसके अंदर पूरे दिन कंसोलिडेशन होते हुए ही नजर आया है और अब यहाँ पर हम लोग को एक इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न के साथ साथ ट्रायंगुलर पैटर्न भी क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है। तो सेलिंग साइड में ट्रेडर्स कल के लिए आप लोग सिर्फ अमराजा बैटरीज को अपने रडार पर रखिएगा। तो अगर मार्केट वीक रहता है, अगर आप लोगों को इन पांचों Intraday स्टॉक में कोई भी ब्रेकआउट देखने का मौका नहीं मिलता है तो भी कोई चिंता की बात नहीं है ट्रेडर्स। मैं लाइव मार्केट में निफ्टी फिफ्टी के कंडीशंस को देखते हुए डेफिनेटली एक या दो Intraday अपॉर्चुनिटी अगर मुझे देखने के लिए मिलेगा तो उसकी एनालिसिस मैं आप लोगों के साथ अपने TELEGRAM CHANNEL पर शेयर कर दूंगा, वो भी प्रॉपर रीजंस के साथ में। तो इसीलिए अगर अभी तक आप लोगों ने TELEGRAM CHANNEL को नहीं ज्वाइन किया है तो इसे भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके साथ साथ ट्रेडर्स अगर आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आ रही है और लाइव मार्केट में जो अपडेट्स मैं प्रोवाइड कर रहा हूं उसका आप लोग बेनिफिट उठा रहे हैं तो आप लोग चैनल को सपोर्ट करने के लिए इसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ एटी नाइन रुपीज पर मंथ के ऑफर प्राइस पर। और जितने भी लोग चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन करते हैं उन सभी लोगों को व्हाट्सएप stockmarket न्यूज ग्रुप में और साथ ही में व्हाट्सएप डिस्कशन ग्रुप में भी जुड़ने का मौका मिलेगा। लेकिन ट्रेडर्स यहाँ पर मैं आप लोगों को बस एक सजेशन देना चाहूंगा कि मेंबरशिप को ज्वाइन करने से आप लोगों को कभी भी लाइव मार्केट में कोई भी Intraday टिप या फिर कॉल प्रोवाइडेड नहीं होगा मेरे तरफ से। जो भी चीज़ें मैं लाइव मार्केट में करता हूँ या जो भी ट्रेड एनालिसिस मुझे शेयर करना होता है वो मैं आप सभी लोगों के साथ अपने फ्री TELEGRAM CHANNEL पर ही करता हूँ। तो अगर आप लोग जेन्युइनली चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तभी इसकी मेंबरशिप को ज्वाइन कीजिएगा। आई होप ट्रेडर्स आप लोगों को आज की ये वीडियो जो है पसंद आई होगी और अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को जरूर लाइक भी कर दिया होगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।